नमस्कार, मैं डॉक्टर अजीत भारती आज फिर आपके लिए हिंदी विषय के अंतर्गत ईमेल लेखन लेकर आया हूँ। तो आज देखो, ये आपका औपचारिक ईमेल है और इसका शीर्षक है कंप्यूटर शिक्षा की व्यवस्था करने का अनुरोध। ठीक है, अब देखो हम प्रश्न देख लेते हैं। तो प्रश्न कुछ इस प्रकार से है। आप यानी आपका मेल आईडी है Anurag at the rate Gmail dot com, कक्षा नवीं के छात्र हैं। अपने विद्यालय के प्राचार्य जिनका मेल आईडी है doctor Kalyan at the rate Gmail dot com को ईमेल लिखकर कंप्यूटर शिक्षा की व्यवस्था करने का अनुरोध कीजिए। ठीक, ये हो गया प्रश्न। अब देखो प्रश्न में क्या रहेगा, आप तीन बातें बस ध्यान रखना। एक तो ये कि मेल लिख कौन रहा और विषय क्या, किसको। तो देखो कौन लिख रहा, आप लिख रहे हो, है ना, नहीं Anurag at the rate Gmail dot com. और किसको लिखना, प्राचार्य को, जो विद्यालय के हैं। और विषय क्या है, कंप्यूटर शिक्षा की व्यवस्था। ठीक, जब ये तीन चीज़ें आप समझ लोगे तब आसानी से आप क्या कर पाओगे, ईमेल लिख पाओगे। इतना समझने के बाद लिखेंगे उत्तर, उत्तर के बाद लिख देंगे शीर्षक कंप्यूटर शिक्षा की व्यवस्था करने का अनुरोध। उसके बाद फिर लिखा रहे, देखो कंप्यूटर हो या मोबाइल, उसके मेल में फ्रॉम, टू और सब्जेक्ट, ये तीन चीज़ें तो लिखी ही रहती हैं, तो इसमें कोई बदलाव नहीं कर सकते हैं। अब क्या करेंगे, हम फ्रॉम लिख के लिख देंगे Anurag at the rate Gmail dot com. कहने का अर्थ ये है कि जो मेल भेजता है वो क्या होता है, फ्रॉम में अपना मेल आईडी देता है, और जिसको भेजा जाता है वो होता है टू, यानी तो डॉक्टर डॉट कल्याण और फिर at the rate Gmail dot com. तो इतनी बात ध्यान रखना, जो भेजेगा वो फ्रॉम में अपनी मेल आईडी लिखेगा और जिसको भेजा जाएगा वो टू में अपनी मेल आईडी लिखेगा। उसके बाद फिर आता है सब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट में विषय लिख देंगे कंप्यूटर शिक्षा की व्यवस्था करने का अनुरोध। फिर उसके नीचे लिखा रहता है कंपोज ईमेल किसी, तो इसमें इतना लिखने के बाद अब लिख देंगे हम पत्र की तरह लिखेंगे मेल। ठीक, तो सबसे पहले लिख दिया सेवा में, कॉमा लगा दिया, फिर सामने लिख दी दिनांक, दिनांक बारह दस दो हज़ार और फिर दो एक्स बना दिए। देखो ये दो एक्स इसलिए बना दिए हैं ताकि हमारी जो असली वर्ष है या दिनांक छिप जाती है। जब सच में हम किसी को मेल लिखेंगे तो वहाँ पर देखो ये दिनांक और समय लिखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है, क्योंकि वो तो जिसको मेल भेजोगे उसमें ऑलरेडी समय और डेट लिखा रहता है, यानी लिखा हुआ जाता है। तो ये औपचारिकता सिर्फ दिखाने के लिए इसमें लिखा है। फिर नीचे लिख देंगे प्राचार्य महोदय नवोदय विद्यालय त्रिपुरा। ठीक, ये हो गया पद और पता। अब आता है फिर उसके बाद नीचे लिखेंगे महोदय और कॉमा लगा दें। ठीक, सीक्वेंस में ही ऐसे लिखेंगे, ठीक, इधर उधर ना लिखें। फिर कॉमा लगाने के बाद नई लाइन से लिखेंगे उपर्युक्त विषय के संदर्भ में विनम्र निवेदन है कि मेरा नाम खा है, मैं कक्षा नवी का छात्र हूँ। आज के समय में कंप्यूटर की शिक्षा का महत्व है। अब कार्यालय, विद्यालय और कारखानों आदि आदि का मतलब हो जाता है और इसके अतिरिक्त भी कई स्थानों पर, सभी स्थानों पर कंप्यूटर से ही काम किए जाते हैं, चाहे फिर वो रेलवे विभाग भी हो। आप रिजर्वेशन कराने जाते या खुद करते तो कंप्यूटर से ही या फिर इंटरनेट मोबाइल से। आने वाला युग कंप्यूटर युग होगा। छात्रों के भविष्य के लिए इसकी जानकारी होना आवश्यक है। फिर अंत में लिखेंगे, अतः आपसे अनुरोध है कि यहाँ पर छोटी की होगी, अनुरोध है कि अपने विद्यालय में कंप्यूटर शिक्षा शुरू करें। हम सभी आपके उपकारी रहेंगे। आशा है कि बार बार की आता, देखो आप हमारी प्रार्थना को शायद स्वीकारेंगे। फिर नीचे नई लाइन से लिख देंगे धन्यवाद, फिर उसके बाद लिख देंगे आज्ञाकारी शिष्य, और फिर उसके नीचे लिख देंगे आप अपना नाम खा और कक्षा नौ। तो ये हो गया आपका पूरा मेल, ठीक। अब क्या क्या बात देखो, जब mail id लिखेंगे तो हम तीन बातों का ध्यान रखेंगे। एक तो शुरू में हम अपना परिचय देंगे, फिर अपनी समस्या बताएंगे और अंत में हम अनुरोध करेंगे, ठीक। तो इस तरह से आप तीन भागों में यानी तीन स्टेप में मेल लिख सकते हो। अब और क्या ध्यान, देखो ये तो हो गया मेल। अब ये कैसा दिखाई देगा उसको देख लेते हैं। आपका ये देखो ऊपर ये प्रश्न हो गया, ये अब उसका उत्तर होता है, फिर फ्रॉम टू सब्जेक्ट कंपोज, इस तरह से आपका mail id लिखा होगा। ये मेल पूरा यानी मेल लेटर आईडी, क्या आईडी तो ऊपर लिखते हैं, ये हो गया। अब इसमें ध्यान क्या क्या रखना है, एक तो ये कि जो भी मेल लिखेंगे उसका फॉर्मेट सही हो, है ना, गलत सलत नहीं लिखेंगे। दूसरा, हम इसमें जो मेल लिखेंगे यानी जैसे ये कंटेन है विषय वस्तु, इसमें जो वाक्य या शब्दों का प्रयोग करते हैं, हमेशा ऐसे वाक्य या शब्दों का प्रयोग करेंगे जो आप आसानी से लिख पाते हो। जो कठिन या मुश्किल लगते हो उनका प्रयोग बिल्कुल नहीं करें। अगर आपने कठिन और मुश्किल शब्दों का प्रयोग कर दिया तो क्या होगा, हमारे शब्द या वाक्य के अशुद्ध लिखने के कारण उसमें त्रुटियां होंगी और त्रुटियों के कारण तुम्हारे अंक कट सकते हैं, ठीक है। अब तीसरी बात क्या, आप इस ईमेल को देखकर दो बार लिखो अपनी किसी कॉपी में या रफ या फेयर में, और फिर तीसरी बार उसको बिना देखे लिखो, और फिर बिना देखे लिखने के बाद मिलान कर लो। मिलान करने के बाद जो गलतियां रह गई हों उनमें क्या कर लेते हैं, सुधार कर लेते हैं। तो ऐसे आप क्या होगा, इस ईमेल को या फिर किसी अन्य विषय पर आधारित मेल को आप आसानी से लिख पाएंगे। तो ये मैंने आपके सामने ईमेल लिखने का यानी बताने का प्रयास किया था। अगर किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो कमेंट करके हमें अवश्य बताएं। अगर कोई ऐसा विषय हो जिस पर आपको मेल लिखना हो और समझ में ना आ रहा तो उसका भी शीर्षक हमें लिखकर भेज सकते हैं, बशर्ते वो औपचारिक ईमेल का वो प्रश्न हो और महत्वपूर्ण भी हो, ऐसा नहीं कि कुछ भी उठा के भेज दिया। तो आशा करता हूँ कि ये ईमेल लिखना आपको समझ में आ गया होगा। अब हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।